डीजल शेड वटवा के WDM 3D लोकों में लगा यह H-type tight lock कपलर है यह इस कपलर का नकल पोर्शन है यह female पोर्शन है एवं यह इसका male पोर्शन है जब यह कपलर खुली अवस्था में होता है तो नकल का यह भाग बाहर निकली हुई अवस्था में होता है यह इसके अंदर लगा लोक ऊपर उठा हुआ रहता है जब इस नकल को लोक किया जाता है तब यह लोक नीचे गिरकर नकल को लोक कर देता है कपलर के लोक होने को दो तरह से सुनिश्चित किया जाता है डीजल शेड वटवा में किया गया यह दो तरह के मोडिफिकेशन है पहले में कपलर के लोक होने के बाद यह लोक पिन लगाई जाती है इस लोक पिन में भी एक एडिशनल लोक लगाया जाता है जो यह पिन के लोकों के चालन के दोरान होने वाले वाइब्रेशन से पिन को अपने आप बाहर निकलने से रोकता है पहला, दूसरा, अगर कपलर के किसी कारणवस लोक नहीं हो पाए एवं पिन लगाने की कौशिस की जाए तब यह पिन कपलर के लोकिंग कंडिशन के अतिरिक्त अन्य किसी कंडिशन में नहीं लगाई जा सकती जो इस बात तो पूरी तरह से सुनिश्चित करती है कि कपलर के लोक होने के पश्चात ही यह पिन लगाई जा सकेगी एवं अन्य किसी अवस्था में नहीं दूसरा यह लिफ्टर असंबली का नीचे वाला भाग है जो पीले कलर से कलर किया हुआ है जग कपलर लॉक कंडिशन में होता है तब यह पीला वाला भाग नीचे गिरा हुआ रहता है यह बताता है कि हमारा कपलर लोक अवस्ता में है अगर इस लिटर असम्बली का लिटर असम्बली उपर की तरफ है यह लोक उठा हुआ है अर्थात कपलर अभी खुली हुई अवस्ता में है उस वक्त ना यह लोक पिन लगाई जा सकेगी यह पीला वाला भाग भी नीचे गि हुआ है जो यह दोनों इस बात को सुनिशित करते हैं कि हमारा कपलर अभी लॉक कंडिशन में है अर्थात नहीं यह एक फुल प्रूफ सिस्टम है एवं यह कपलर के लॉक कंडिशन में ही यह पिन लगाई जा सकेगी एवं पीला हुआ पीला कलर यलो कलर वाला भाग नीचे दिखाई देगा दोनों इस बात को सुनिशित करते हैं कि नकल अभी लॉक कंडिशन में हैं कि अ झाय से पाई पीला कि जा आब भीज़च अपीला कि श्क्राव सिस्टम लॉक श्रूबट में हैं कि मुछ ठाट हैं कि एवं पूम भीला भीला हैं कि अ पुल अवं जा हैं एवं इन फजने साल को